दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका यूटूब चैनल एविटिक में इस वीडियो में लोग बात करने वाले जारखंड से आई हुई नई प्रारित्मिक और उच्छ प्रारित्मिक विद्यालियों में सिच्छक बरती के बारे में आप लोग जानते हैं कि 26,000 पदों पर प् आपर मांगा है सीटिट को यहां पर अलाओ नहीं किया है तो पहले तो यह समझे लोग कि ऐसा किया क्यों और दूसरी बात इसका समझेंगा स्लूसन क्या है कैसे आप लोग आवधन कर पाएंगे जो अधर इस्टेट से बिलॉंग करते हैं तो आप लोग जानते हों कि जारक से अपनों देखा होगा बिहार में डॉमोसाइल लाओ किया गया लेकिन डॉमोसाइल भी सुप्रीम को हाई कोट से खारिज हो गया उसमें भी आपको अधर इस्टेट वालें को लाओ किया गया तो यह दोनों कंडिशन ऐसी हैं जिसके आधार पर जो है कोई भी सरकार अब अधर इस्टेट को रोक नहीं सकती है तो जारखंड सरकार्ण थोड़ा सा दिमाख लगाया और यहां पर जेटेट को लाओ कर दिया इसमिल्टी क्रिटेरिया में कंडिशन लाओ कर दी यहां पर आवदन कर पाएंगे लेकिन आपको बता दें यहां पर इसको लाओ करने से जारखंड के जो बिरती हैं वो खुद विरोध में आ गए हैं कारण का यहां पर की 2016 से बताया जारा है कि 2016 से जारखंड में जेटेट परिच्छा का आयोजन नहीं किया गया है और जो 2016 वाले हैं भी करनेटेट या उसके पहले की भी हैं उनकी संक्या बहुत काम है इये बती समझते थे किस बार ऐसा हो सकता सीटिट को नहीं करेंगे लोग तो वहां पर पहले से ही याज़का लगा दी गई है तो जारखंड में सीटिट को बहुत करने के लिए लगी है और यह मालीजिञा अगरा सीटिट को बहुत कर दिया गया तो निश्य तरुप से जा यहां पर लावानवीत होंगे उनको भी इस बढ़ती मौका मिलेगा तो इस मामले की जो अगली सुनवाई है 25 जुलाई को आई तिंक होनी है 25 जुलाई को कुछ यहां पर जरूर अप्डेट मिलेगी और मुझे लगता है कि इस मामले को लेकर के भी सीट के पच्छ में फैसला यार पद हैं पद कम नहीं है ठीक है तो कमेंट बॉक्स में बताईएगा और इसी तरीकी की अपडेट की चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा धन्यवाद हूं